सर्दियों का मौसम शुरू होते ही तरह तरह की प्रॉब्लम्स जैसे कि सर्दी, खांसी, वायरल इन्फेक्शन बच्चों को ही नहीं बड़ों को भी हो जाते हैं। तो चलिए आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक ऐसी इम्यूनिटी बूस्टर कैंडी जो कि टेस्टी होने के साथ साथ आपकी इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग भी बनाती है। घर की बेसिक चीज़ों से बनकर तैयार हो जाती है ये कैंडी। तो पूरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। हेलो एवरीवन, janki rasoi में आपका स्वागत है। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने 500 ग्राम आंवले लिए हैं जो एकदम फर्म हैं और गले हुए या पिलपिले नहीं हैं। इन्हें मैंने अच्छी तरह से धो लिया और धो के पोंछ लिया और इन पर जो हल्के हल्के ब्लैक स्पॉट्स हैं उन्हें चाकू की मदद से हटा दिया। देखिए कितने क्लीन हैं ये सारे आंवले। तो हमें बिल्कुल ऐसे ही चाहिए इस रेसिपी के लिए। अब एक कढ़ाई या पतीले में एक डेढ़ ग्लास पानी डालिए और फिर इस तरह कोई छन्नी उस पर फिट कर लीजिए और फिर अपने सारे आंवले उस पर रखकर ऊपर से ढककर स्टीम कर लीजिए। आंवलों को डायरेक्टली पानी में उबालने से उनके काफ़ी सारे न्यूट्रिएंट्स पानी में ही चले जाते हैं, लेकिन स्टीम करने से न्यूट्रिएंट्स उनके अंदर ही रहते हैं और हमें तो इम्यूनिटी बूस्टर कैंडी बनानी है, तो ये न्यूट्रिएंट्स तो चाहिए ही। इन्हें 10-15 मिनट के लिए स्टीम कर लीजिए ताकि ये अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं। मैंने 15 मिनट बाद ढक्कन उठाकर देखा तो ये एकदम बढ़िया तरीके से सॉफ्ट हो चुके थे। इनकी कलियां देखिए कैसे एकदम फूल की तरह खिल गई हैं। जब ये ठंडे हो जाएं तो हम इनकी सारी कलियों को अलग-अलग करके रख लेंगे और इनके अंदर के हार्ड बीजों को निकाल कर फेंक देंगे। अब इन्हें इस तरह से काट काट कर मिक्सी के जार में डाल देंगे। साथ में ही 2 इंच अदरक के पीसेस को छील कर और रफली काट कर मिक्सी में डालेंगे। साथ ही मैं इसमें 2 लौंग और 3-4 काली मिर्च भी डालूंगी और साथ में 1/4 चम्मच दालचीनी पाउडर भी डाल दूंगी। अब इन सबको एक साथ पीसकर इसका पेस्ट बना लेंगे। अगर आपको पीसने में दिक्कत हो तो 2-3 चम्मच चीनी डालकर पीस लीजिए, लेकिन कोशिश कीजिए कि पानी ना डालना पड़े, क्योंकि अगर पानी डालेंगे तो फिर पकाते समय पानी को भी सुखाना पड़ेगा, जिससे आपका कुकिंग प्रोसेस लंबा हो जाएगा। कढ़ाई या पैन में इस आंवले के पेस्ट को डाल दीजिए और इसे लगातार चलाते हुए पका लीजिए। आंच को इस समय मीडियम ही रखिएगा और लगातार चलाते भी रहिएगा। एक ख़ास बात का ध्यान रखिए कि इसे नॉन स्टिक या स्टील के बर्तन में ही बनाइए, एल्यूमिनियम या किसी और मेटल के बर्तन में मत बनाइएगा, क्योंकि इसमें आंवला है जिसे किसी और मेटल के बर्तन में पकाने से उसमें कसैलापन आ जाता है और वो थोड़ा कड़वा कड़वा हो जाता है। इस समय इसे पकाते हुए मुझे लगभग 7 से 8 मिनट हो चुके हैं। तो अब हम इसमें चीनी डालेंगे। सिंपल सा हिसाब है, जितना आंवला है उतनी ही चीनी डालेंगे। मैंने 500 ग्राम आंवला लिया है तो 500 ग्राम ही चीनी डालूंगी। चीनी गर्म होने पर अपना पानी छोड़ती है। अब चीनी डालने के बाद भी इसे चलाते हुए ही पकाइएगा।
अगर आपको ज़्यादा तीखी कैंडी पसंद है तो इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, वरना जो हमने काली मिर्च डाली है उससे भी बड़ा अच्छा फ्लेवर आता है। तीखा, चटपटा, मसालेदार, खट्टा, मीठा सब मिक्स फ्लेवर आता है। देखिए अब इसमें बबल्स भी आने लगे हैं और पकते पकते इसका कलर भी चेंज हो चुका है। देखिए कितना बढ़िया कलर आ गया है। तो अब इसका फ्लेवर और बढ़ाने के लिए हम इसमें नमक डालेंगे। मैंने आधा चम्मच तो सफ़ेद वाला नमक डाला है और आधा ही चम्मच काला वाला नमक डाला है। आप नमक अपने स्वाद अनुसार ही डालिएगा। इसे भी अच्छी तरह से मिला लीजिए। अभी तो इसकी चीनी पिघल चुकी है क्योंकि ये गर्म है, लेकिन ठंडा होने के बाद इसकी चीनी वापस से क्रिस्टलाइज हो सकती है। इसलिए ज़रूरी है कि आप इसमें दो चम्मच नींबू का रस मिला लीजिए। नींबू का रस डालने से चीनी क्रिस्टलाइज नहीं होती है। आप इसे थोड़ी देर और पका लीजिए। जब तक हमारा आंवला पक रहा है तब तक हम अपनी ट्रे तैयार कर लेते हैं। मैंने तो ट्रे ली है, आप चाहो तो कोई थाली भी ले सकते हो या सिर्फ बटर पेपर भी ले सकते हो। अब बस इसके ऊपर अच्छी तरह से घी लगाना है ताकि जब हम इसमें अपनी कैंडी बनाएं तो आसानी से निकल जाए और चिपके नहीं। अब एक कटोरी में एक चम्मच कॉर्न स्टार्च लीजिए और इसमें एक चम्मच ही पानी डालकर एक स्लरी सी बना लीजिए। अभी हमारी आंवले की कैंडी गाढ़ी नहीं हुई है, लिक्विड ही है, तो हम इसमें अपनी कॉर्न स्टार्च की स्लरी डालेंगे। इसको डालते के साथ ही ये काफ़ी गाढ़ा होने लगेगा। हमें इसे तब तक पकाना है जब तक ये कढ़ाई की साइड्स छोड़कर एक साथ इकट्ठा ना होने लग जाए। अब इसमें एक चम्मच घी डालेंगे ताकि इसमें एक अच्छी सी शाइन आ जाए। देखिए अब पकते पकते इसका कलर भी पहले से डार्क हो चुका है और इसमें एक शाइन भी आ चुकी है। इसे पकते हुए लगभग 20 से 22 मिनट हो चुके हैं और अब इसने कढ़ाई की साइड्स भी छोड़नी शुरू कर दी हैं। तो अब हम इसे चेक करते हैं कि ये बना या नहीं बना। चेक करने के लिए एक कटोरी में थोड़ा सा पानी लीजिए और उसमें अपना आंवले का मिक्सचर थोड़ा सा डाल दीजिए। ये देखिए कैसे एक गोली सी बन गई है। ये पानी में घुला नहीं, बह नहीं रहा, आसानी से एक साथ बाइंड हो गया है। तो इसका मतलब अब ये बिल्कुल रेडी है। तो अब गैस को बंद कर दीजिए और सारी amla candy को अपनी घी लगी हुई ट्रे पर ट्रांसफ़र कर लीजिए। इसे अच्छी तरह से स्प्रेड कर लेंगे और फिर ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। अगर आपको बहुत जल्दी ठंडा करना है तो फ्रिज में भी रख सकते हो। देखिए अब आधा घंटा हो चुका है और ये पूरी तरह ठंडा हो चुका है। तो अब इसे कट कर लेंगे। घी लगाने की वजह से ट्रे से नहीं चिपका और आसानी से निकल पा रहा है। इसे कैंडी की तरह छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लीजिए। अभी ये पूरी तरह से ड्राई नहीं हुआ है तो हम थोड़ी सी पिसी हुई चीनी लेंगे और सारे पीसेस को एक-एक करके इसमें रखकर कोट करते जाएंगे।
शुगर पाउडर लगने की वजह से ये कैंडी ऊपर से ड्राई हो जाएगी। तो जब आप इसे कंटेनर में स्टोर करके रखोगे तो ये आपस में चिपकेगी नहीं। वैसे आप चाहो तो इन्हें बिना शुगर पाउडर लगाए ऐसे भी खा सकते हो। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं और सेहत के लिए तो बहुत ही अच्छी हैं और सर्दी जुकाम में तो रामबाण हैं। मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी और अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर करने के साथ साथ चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करें।